सो गाइस, angel one एक डीमैट अकाउंट है जिसकी मदद से आप लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हो, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हो, ट्रेडिंग कर सकते हो, गोल्ड में इन्वेस्ट कर सकते हो एंड आईपीओस में इन्वेस्ट कर सकते हो। अब आज मैं आप सभी लोग को बताने वाला हूं कि आप लोग किस तरह से angel one app को यूज कर सकते हो, किस तरह से यहाँ पर आपको शेयर्स को बाय करना है, किस तरह से शेयर्स को सेल करना है, ट्रेडिंग कैसे करनी है, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कैसे करना है एंड बाकी इसके अलावा जितनी भी चीज़ें angel one app के अंदर हैं आज मैं आप सभी लोग को डिटेल में स्टेप बाय स्टेप समझाने वाला हूँ। तो यार अगर आप लोग को angel one app को यूज़ करना सीखना है, angel one app को यूज़ करना आपको नहीं आता है तो करेक्ट वीडियो में आया हूँ, इस वीडियो को आप लोग एंड तक वॉच करना। आज मैं आप सभी लोग को angel one का कंप्लीट डेमो देने वाला हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को मेक श्योर लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में इस बेल आइकन को भी ऑल पे हिट कर लेना क्योंकि इन फ्यूचर में आप सभी लोग को हमारे यूट्यूब चैनल पर ऐसी वीडियोस मिलने वाली है। तो चलिए गाइस, यहाँ से हम लोग अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो आप सभी लोग को angel one app को डाउनलोड करना है। ऐप की डाउनलोड लिंक आप सभी लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इजीली आप लोग लिंक पर क्लिक करने के बाद ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो ऐप को डाउनलोड करने के बाद आप सभी लोग को ऐप को ओपन करना है। Then यहाँ पर आप लोग को अपने मोबाइल नंबर वगैरह को एंटर करने के बाद यहाँ पे साइन अप कर लेना है। जैसे गाइस आप लोग साइन अप करते हो आप लोग के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर आप सभी लोग को होम पेज पर सबसे पहले मार्केट टुडे का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप सभी लोग को निफ्टी 50 एंड बैंक निफ्टी मिल जाएगा। आप लोग यहाँ से देख सकते हो कि आज के दिन मार्केट अप गया या डाउन गया है। निफ्टी 50 के अंदर भारत की जो टॉप 50 कंपनीज हैं वो लिस्ट होती हैं एंड बैंक निफ्टी के अंदर जो बैंक की कंपनीज रहती हैं वो लिस्ट रहती हैं। तो आप लोग निफ्टी 50 के तो ये देख सकते हो कि आज के दिन मार्केट अप गया या डाउन गया है। अगर हम लोग आज देखें तो आज करीबन 0.67% जो मार्केट है ये डाउन गया है। आप यहाँ देखो जो शेयर मार्केट है इसकी ओपनिंग की एक टाइम होती है। शेयर मार्केट सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर ओपन होता है, तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर क्लोज हो जाता है एंड हर वीकेंड पर शेयर मार्केट क्लोज रहता है, ऑफ रहता है, बंद रहता है। तो यार आप सभी लोग को मंडे से फ्राइडे शेयर मार्केट ओपन मिलता है, पब्लिक हॉलीडे पर शेयर मार्केट क्लोज रहता है एंड सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर ओपन होता है, तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर क्लोज हो जाता है। तो इसी के बीच में आपको शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करनी है, इन्वेस्टिंग करनी है, जो करना है इसी टाइम के बीच में आपको करना रहता है। तो सबसे पहले आप लोगों को मार्केट टुडे मिल जाएगा, फिर नीचे आप लोगों का पोर्टफोलियो मिल जाएगा। जैसे कि अगर आप लोग देखो तो मैंने शेयर मार्केट में कुछ अमाउंट इन्वेस्ट किया हुआ है, approximately nine nine lakh eighty eight thousand four hundred eighty two rupees का अमाउंट मैंने इन्वेस्ट किया है। एंड इसमें अगर आप लोग ओवरऑल गेन देखो तो सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ का मैंने गेन लिया हुआ है, अप्रॉक्सीमेटली सेवनटीन थाउजेंड का गेन मैंने लिया है। ये आप दोस्तों टुडेज लॉस, आज के दिन प्रॉफिट या लॉस जो हुआ वो यहाँ पर दिखेगा। ये पोर्टफोलियो कितने का मेरा हो चुका है ये यहाँ पर दिखेगा। फिर अगर हम लोग नीचे आते हैं तो यहाँ पर आप लोग को एक आईपीओ का ऑप्शन दिख रहा है, एक म्यूचुअल फंड का दिख रहा है, एक गोल्ड बॉन्ड का दिख रहा है। तो आईपीओ पर क्लिक करने के बाद आप लोग जो आईपीओ आने वाले हैं उनको देख सकते हो। जैसे कि देख सकते हो ये कुछ आईपीओ हैं जो यहाँ पर आने वाले हैं एंड आईपीओ के जो आपने ऑर्डर लगाए हुए हैं वो आईपीओ ऑर्डर में आप लोग को दिख जाएंगे। अब जैसे कि आप लोग को इस आईपीओ के अंदर इन्वेस्ट करना है तो आप लोग को इसके ऊपर क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद आईपीओ की सारी डिटेल्स यहाँ पर आ जाएंगी कि भाई मैक्स क्वांटिटी कितनी है, एक लॉट में सोलह सौ शेयर्स यहाँ पर होने वाले हैं। Max investment one lakh thirty one thousand two hundred rupees का होने वाला है। रिटेल डिस्काउंट कुछ नहीं है अभी यहाँ पर। इशू साइज कितना है, twenty one point forty five crore का इशू प्राइस है। करना क्या है, आप लोगों को यहाँ पर नीचे दिख जाएगा कि भाई कितने लोगों ने यहाँ पे अप्लाई किया है, आईपीओ की डेट कितनी है, ठीक है, कितने लोगों ने यहाँ पे सब्सक्राइब कर लिया है, twenty point eleven x over subscribed है, मतलब कि बीस गुना ज़्यादा ज़्यादा से यहाँ पे ओवर सब्सक्राइब्ड हो चुका है। तो अगर आपको इस, इस आईपीओ के अंदर इन्वेस्ट करना है तो आपको अप्लाई now पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे कितने लॉट आपको बाय करने, अगर आप लोग एक लॉट बाय करते हो तो क्या प्राइस वगैरह आता है, सब कुछ यहाँ पे लिख के आ जाएगा। तो आपको करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको यूपीआई एंटर करने के बाद अप्लाई फॉर आईपीओ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते हो आपको पास अपने यूपीआई पे जाना है, पेटीएम को ओपन करना है, जो भी आपका यूपीआई का ऐप है वहाँ पे एक्सेप्ट करना है। जैसे कि आप लोगों ने एक्सेप्ट किया, आप लोग आप लोग का जैसे आईपीओ ये अप्रूव होता है, आप लोग को शेयर्स अलॉट होते हैं, आप लोग को इंस्टेंटली यहाँ पर आपका पैसा जो रहता है आपके बैंक से कट जाएगा। जो भी ये प्राइस रहेगा, जो भी जिस अमाउंट पर आप लोग बाय कर रहे हो, आईपीओ में इन्वेस्ट कर रहे हो, वो अमाउंट आपके बैंक से कटेगा एंड डायरेक्टली आप लोगों को जो शेयर्स रहेंगे वो अलॉट कर दिए जाएंगे। तो यहाँ से आप लोग आईपीओ में इन्वेस्ट कर सकते हो। आईपीओ के ऑर्डर आपको आईपीओ ऑर्डर्स में दिख जाएंगे। उसके अलावा यहाँ पर आप लोगों को म्यूचुअल फंड मिल जाता है। म्यूचुअल फंड में अगर आप लोग क्लिक करते हो तो सभी के सभी म्यूचुअल फंड आप लोग को मिल जाएंगे। अगर आप लोग यहाँ पर देखो सभी म्यूचुअल फंड यहाँ पर आ रहे हैं। एक्सप्लोर ऑल फंड पे क्लिक करोगे सारे फंड्स यहाँ पर आप लोग के सामने आ जाएंगे। जितने फंड्स यहाँ पर म्यूचुअल फंड के आपके सामने यहाँ पर हैं करंट टाइम पर आप लोग देख सकते हो। अब यहाँ पर आप लोग three years return, five year return सब कुछ यहाँ पे साइड में जो ऑप्शन दिया गया इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हो। पांच ईयर में कौन किसने कितना कितना रिटर्न दिया यहाँ पर आपको दिख रहा है। S I P with five hundred पे क्लिक करते हो तो पाँच सौ रुपये के एस I P वाले जितने भी यहाँ पर प्लान है वो सारे यहाँ पर आ जाएंगे। हाई रिटर्न पे क्लिक करते हो तो हाई रिटर्न वाले जितने भी प्लान है वो यहाँ पर आ जाएंगे। अब जैसे कि देखो ये इक्विटी का स्मॉल कैप का फंड है, ठीक है, ये यहाँ पर फोर्टी सेवन इसने एक, एक महीने के अंदर थ्री परसेंट का रिटर्न दिया है, तीन महीने में दस परसेंट का दिया है, छह महीने में सात परसेंट का, एक साल में ट्वेंटी सेवन परसेंट का रिटर्न दिया है। मतलब कि एक साल पहले किसी ने यहाँ पर एक लाख रुपए डाले होते तो आज के दिन उसकी वैल्यू एक लाख सत्ताईस हजार करीबन तीन सौ तीस रुपए के आसपास होती है। और वहीं तीन साल पहले, तीन साल में इसने पैंसठ परसेंट का रिटर्न दिया है। तो यहाँ पे ग्राफ देख सकते हो कि भाई कितना रिटर्न मिल रहा है, वन डे रिटर्न कितना है ये यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। मिनिमम एस I P कितनी है, मिनिमम वन टाइम इन्वेस्टमेंट कितना है वो यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग के सामने कैलकुलेटर वगैरह मिल जाता है तो आप लोग कैलकुलेट वगैरह कर सकते हो कि अगर आपने इतना इन्वेस्ट किया है तो आपको गेन कितना होगा लास्ट अगले पांच साल में, और तीन लाख इन्वेस्ट किया है तो इतना गेन आपको यहाँ पे हो सकता है। टाइम पीरियड वगैरह सबको सेलेक्ट करना है। अगर आपने मंथली इन्वेस्टमेंट करी है पाँच सौ रुपए की, अगर आप लोगों ने यहाँ पे दस साल तक इन्वेस्टमेंट करी है तो अगर आपने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करा है चौवन हजार रुपए तो करीबन गेन आपको होगा twenty nine lakh seventy six thousand ऐसे अप्रॉक्सीमेटली गेन होने वाला है। तो ये आपको अप्रॉक्सीमेट एक वैल्यू बताते हैं, तो ये तो आपको बताएंगे ही। बाकी नीचे आते हो तो यहाँ पे रिस्क वगैरह दिखाया जाता है, रिस्क वेरी हाई है क्योंकि भाई देखो एक स्मॉल कैप का फंड है तो स्मॉल कैप में सारे पैसा जा रहा है तो बहुत ही रिस्की है, यहाँ पर पैसा का बहुत ज़्यादा डूबने के चांसेस हैं। वहीं पर अगर आप लोग आते हो लो रिटर्न वाले पे ना, जैसे कि अब टॉप रेटेड पे हम लोग आते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे फंड आ जाएंगे जो, जो मतलब जिन्होंने कम रिटर्न दिया, जैसे कि देखो एक्सिस का ये निफ्टी फिफ्टी का फंड है तो ये इसके अंदर रिस्क काफ़ी कम है। इन्वेस्टमेंट करने के लिए कुछ करना नहीं, इन्वेस्ट पे क्लिक करना है, एस I P करनी है तो एस I P select करो, यहाँ पे कितना अमाउंट का एस I P करनी है, सौ रुपये की महीने की एस I P करनी है या पाँच सौ रुपये करनी है। एस I P का मतलब होता है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान।
इसमें बेसिकली होता क्या है कि आप लोग के बैंक से एक पर्टिकुलर डेट पे, जैसे कि आपने एसआईपी सेलेक्ट करी, डेट सेलेक्ट करी फोर्थ, ठीक है, हर महीने की चार तारीख को आपके बैंक से पर्टिकुलर अमाउंट जो पाँच सौ रुपए का जितना आपने एंटर किया है वो आपके बैंक से कट होकर यहाँ पर आ जाएगा एंड ऑटोमेटिक इन्वेस्ट हो जाएगा। वो पैसा जा कहीं नहीं रहा, बस आपके बैंक से निकल के यहाँ पर आ रहा है, जो आपके यहाँ पे इन्वेस्टमेंट हो रही है। तो ये बेसिकली एसआईपी में होता है। तो इन्वेस्टमेंट करनी है तो एसआईपी वगैरह आप लोग अपनी बना सकते हो। वन टाइम करना चाहते हो तो वन टाइम में एक साथ पाँच हज़ार, पाँच लाख, पचास हज़ार जितना रुपये इन्वेस्ट करना चाहते हो उतना रुपये वन टाइम में डाल के आप लोग पे नाउ पे क्लिक कर एक बार में आप लोग यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो म्यूचुअल फंड में। एंड मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट आप लोग के सामने लेके आ जाएगा कि वन करोड़ रुपीस का मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट है, इससे ऊपर आप लोग एक बार में नहीं इन्वेस्ट कर सकते। बाकी आप लोग एसआईपी वगैरह आप नहीं कर सकते हो। तो यहाँ से आप लोग म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने वाले हो, ठीक है। अब म्यूचुअल फंड में जो भी आपकी इन्वेस्टमेंट होगी वो आपको इन्वेस्टमेंट में दिख जाएगी। जो भी आप लोग ऑर्डर लगाते हो वो नीचे जो ऑर्डर का ऑप्शन दिख रहा है इस ऑर्डर पे आप लोग को दिख जाएगा। तो यहाँ पे आपको ये ऑप्शन मिल जाता है। फिर यहाँ पे गोल्ड बॉन्ड्स का ऑप्शन है, गोल्ड बॉन्ड पे आते हो तो यहाँ से आप लोग गोल्ड में इन्वेस्ट कर सकते हो, आप लोग के सामने गोल्ड आ जाएगा। एंड यहाँ पे मैच्योरिटी डेट वगैरह आ जाती है कि भाई कब कब मैच्योर होगा आपका जो आप जहाँ पे गोल्ड में इन्वेस्ट कर रहे हो, प्राइस वगैरह आ जाएगा। तो गोल्ड में हर साल अप्रॉक्सीमेटली अप्रॉक्सीमेटली एट से टेन परसेंट का रिटर्न मिल जाता है। तो इतना रिटर्न अगर आपको चाहिए तो बिना रिस्क के आप लोग गोल्ड में इन्वेस्ट कर सकते हो। सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। होल्डिंग्स में आके आप लोग की कितनी वैल्यू, कितना आपने इन्वेस्ट किया, करंट वैल्यू कितनी वो यहाँ पे दे सकते हो। ऑर्डर जो लगाया आपने वो ऑर्डर्स में आप लोग को दिख जाएगा। तो यहाँ से आप लोग गोल्ड में इन्वेस्ट कर सकते हो। फिर नीचे आते हो तो यहाँ पे आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, टॉप स्टॉक्स मिल जाते हैं जो यहाँ पे angel one पे करंट टाइम पर है, जीटीटी मिल जाता है, स्टॉक एसआईपी मिल जाता है, margin calculator, smart API, trade buddy, user manual and trending stock, ठीक है। ट्रेंडिंग स्टॉक पे क्लिक करते हो तो वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जहां पर आप लोग के सामने तो करंट टाइम पर ट्रेंडिंग स्टॉक्स हैं वो आप लोग के सामने आ जाएंगे, वो आप लोग देख सकते हो। बाकी उसके अलावा आप लोग को काफी कुछ सीखने को भी मिल जाता है। अगर आप लोग एक बिगिनर हो तो यहाँ पर आप लोग काफी सारी चीजें सिखाई जाती हैं। आप लोग को एक्सटर्नल सर्विसेज भी प्रोवाइड कर रहे हैं। स्मॉल केस पर आप लोग स्मॉल केस पे आप लोग इन्वेस्ट कर सकते हो। यहाँ पे लिखा है सेंसिबल है, वेस्टेड है, वेस्टेड में आप लोग यूएस स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हो। ये सब यहाँ पे आप लोग के सामने नीचे मेंशन किया गया है। तो बेसिकली होम पेज पर यही आपको ऑप्शन मिलते हैं, कुछ यही ऑप्शन मेन है जो मैंने आप लोग को बताए हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर आप लोग को नीचे वॉच लिस्ट मिल जाता है। आप लोग वॉच लिस्ट में अपने फेवरेट स्टॉक्स को ऐड कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे कुछ स्टॉक्स को ऐड करके रखा हुआ है। अब करना क्या है, आप लोग को अपनी वॉच लिस्ट क्रिएट करनी है। क्रिएट करने के लिए आप लोग को जो प्लस का आइकन दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद वॉच लिस्ट का एक नेम रखना है। जैसे कि मैं यहाँ पे वॉच लिस्ट का नेम रख देता हूँ लार्ज कैप। लार्ज कैप मैंने वॉच लिस्ट का नेम रखा। मैं क्रिएट पे क्लिक करूंगा, मेरी वॉच लिस्ट एक क्रिएट हो चुकी है। वॉच लिस्ट में यहाँ पे स्टॉक्स को ऐड करने के लिए ऐड स्टॉक पे क्लिक करूंगा। यहाँ पे मुझको सर्च करना है। मैंने जैसे कि रिलायंस को ऐड कर लिया है, ठीक है। रिलायंस मेरा यहाँ पे ऐड हो चुका है। मैं रिलायंस पे क्लिक कर, मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ जैसे कि टाटा मोटर्स, ठीक है। मैं टाटा मोटर्स सर्च किया, ये स्टॉक आ चुका है। मैं यहाँ पर जो नीचे एक ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करूंगा। क्लिक करके मैं स्टॉक को ऐड कर लूंगा। मेरा जो स्टॉक है यहाँ पे टाटा मोटर्स का यहाँ पर ऐड हो चुका है। ऐसे मैं किसी भी शेयर को यहाँ पर सर्च कर सकता हूँ। जो भी शेयर मुझको यहाँ पे ऐड करना है वो मैं बेसिकली यहाँ वो सर्च पे क्लिक करने के बाद सर्च करूंगा। आप जैसे कि मुझको यहाँ पे ऐड करना है रिलायंस, ठीक है, तो मैंने रिलायंस सर्च किया। अब इसका भी शेयर मेरे पास आ चुका है, मैं क्लिक करूंगा, ये भी मेरा यहाँ पे देखो ऐड हो चुका है मेरे वॉच लिस्ट में, ठीक है। तो सेम ऐसे ही आप लोग अपनी वॉच लिस्ट में किसी भी शेयर को ऐड कर सकते हो। सर्च करके आप लोग अपनी वॉच लिस्ट क्रिएट कर सकते हो, जहाँ पर आपके जो फेवरेट स्टॉक्स हैं, शेयर्स हैं, वो आप लोग यहाँ पर ऐड कर सकते हो। मैंने टाटा मोटर्स, रिलायंस वगैरह को ऐड कर लिया है। ऐसे ही कहीं आप लोग अपने फेवरेट स्टॉक्स को एक वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हो। अब मैंने इन स्टॉक्स को यहाँ पर अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रखा हुआ है। अब यहाँ पे माई वॉच लिस्ट के अंदर आपके मेरे पहले से कुछ शेयर्स पड़े हुए हैं, तो वॉच लिस्ट बेसिकली इसलिए क्रिएट करनी है कि भाई अगर आप लोग किसी शेयर को बार बार देखते हो, डेली डेली एनालाइज कर रहे हो कि कम जा रहा है कि ज़्यादा डाउन जा रहा है, किस क्या परफॉर्मेंस दे रहा है, तो आप लोग क्या करो, वॉच लिस्ट अपनी क्रिएट करो, वॉच लिस्ट पर आओ, एक बार में आप लोग सभी शेयर्स को दे सकते हो, जैसे टाइम वेस्ट नहीं होगा, बार बार आपको सर्च वगैरह नहीं करना पड़ेगा। तो इस तरह से आप लोग वॉच लिस्ट क्रिएट कर सकते हो। अब भाई उसके बाद यहाँ पर आपको एक पोर्टफोलियो का ऑप्शन मिल जाता है। पोर्टफोलियो में जितने आपने शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करी है वो यहाँ पर आपको दिख जाएगी। ऑर्डर्स में जो आपने ऑर्डर्स लगाए शेयर में आज के दिन पर, वो आपको ओपन ऑर्डर्स में दिख जाएंगे, जो अभी एग्जीक्यूट नहीं हुए हैं ऑर्डर। पोजीशंस में जो एग्जीक्यूट हो चुके हैं ऑर्डर वो दिख जाएंगे। स्टॉक एसआईपी जो करते हो यहाँ पर दिखेगी। जीटीटी ऑर्डर जो लगाते हो, अब जीटीटी ऑर्डर क्या होता है मैं आपको आगे बता रहा हूँ, वो यहाँ पर आपको दिखेंगे, ठीक है। मैं क्या होता है अभी आगे बता रहा हूँ। आप किसी शेयर में कैसे इन्वेस्ट करते हैं हम लोग वो यहाँ पर देख लेते हैं। तो किसी किसी भी शेयर को बाय और सेल करने के लिए आप लोग को वॉच लिस्ट पर ही आ जाना है, या फिर आप लोग होम पर भी रह सकते हो। आप लोगों पर जो सर्च का ऑप्शन दिख रहा है, सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जो भी शेयर है आपको उसका नाम यहाँ पे सर्च करना है। अब मान लीजिए कि मुझको किसी एक शेयर के अंदर इन्वेस्ट करना है। अब देखो यार, शेयर में इन्वेस्ट करने से पहले भी आप लोग को डिपॉजिट करना रहता है। तो अब देखो सर्च करोगे, आप लोग इन्वेस्टमेंट करोगे, उससे पहले आपके वॉलेट में बैलेंस होना चाहिए। तो उसके लिए क्या करना है, आप लोग को जो अकाउंट का ऑप्शन दिख रहा है, इस अकाउंट के ऑप्शन पर आना है, ऐड फंड का ऑप्शन दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक करना है। जितना अमाउंट यहाँ पर आप लोग को डिपॉजिट करना है वो अमाउंट यहाँ पे आपको टाइप करना है। मैंने वन थाउजेंड लिखा, मुझको वन थाउजेंड यहाँ पे डिपॉजिट करना है। किससे करना है, आप लोग को बैंक अपना सेलेक्ट करना है, किस मेथड से करना है वो सेलेक्ट करना है। मुझको यहाँ पे यूपीआई के थ्रू करना है तो मैं यूपीआई सेलेक्ट करूंगा। प्रोसीड टू ऐड फंड पे क्लिक करूंगा। मुझको यहाँ पे अपनी यूपीआई को सेलेक्ट करना है, जैसे कि मैंने पेटीएम को सेलेक्ट कर लिया है। मैं अपने पेटीएम से यहाँ पर पेमेंट कर देता हूँ जल्दी से। अब मैंने यहाँ पे वन थाउजेंड रुपीज़ का पेमेंट कर दिया है। मेरा वन थाउजेंड रुपीज़ का ट्रांजेक्शन जो है यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। एक हज़ार रुपये मेरे angel one में यहाँ पर ऐड हो चुके हैं। अब मैं क्या करूँगा, मेरा एक हज़ार रुपये ऐड हो चुका है। सेम ऐसे ही आपको पहले डिपॉजिट करना है, ऐड फंड करना है शेयर में इन्वेस्ट करने के लिए। ऐड करने के बाद आपको सर्च पे आना है। सर्च पे आने के बाद शेयर को सर्च करना है जिस शेयर में आप लोग इन्वेस्ट करना चाहते हो। जैसे कि अडानी पावर एक स्टॉक है, मैं अडानी पावर के स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहता हूँ तो मैं अडानी पावर यहाँ पे सर्च करूंगा, ठीक है। अडानी पावर में बस शेयर आ चुका है, मैंने इसको ओपन किया। अब जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे स्टॉक डिटेल्स का एक ऑप्शन दिख रहा है, मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद देखो सारी डिटेल्स स्टॉक के बारे में यहाँ पर आ चुकी हैं। अब भाई देखो ओवरव्यू आ जाएगा। भाई ओवरव्यू में क्या रहेगा, पहले तो भाई यहाँ पर आपको आना है, इसका ग्राफ वगैरह सब कुछ अच्छे से आप लोग चार्ट पे क्लिक करने के बाद चार्ट देख लेना इसका कि भाई चार्ट क्या है, क्या कह रहा है चार्ट, ठीक है। हम लोग क्या करेंगे, हम लोग तीस मिनट का चार्ट लगाएंगे। अब देखो यहाँ पे जो एक कैंडल है तीस मिनट की हो चुकी है, हमको तीस तीस मिनट की कैंडल दिख रही है। तो हम लोग इस तरह से यहाँ पे इसका चार्ट देख सकते हैं अपने हिसाब से। हमको किस तरह से लाइन में देखना है, बार में देखना है, किस तरह किस चार्ट में देखना है हमको ग्राफ को, वो हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर। बाकी उसके अलावा यहाँ पर सब कुछ हम लोग को दिख जाएगा। हम लोग क्या करेंगे, बैक करेंगे, पहले चार्ट को एनालाइज कर लो, फिर स्टॉक डिटेल्स का ऑप्शन आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक करो। यहाँ पर आप लोग को स्टॉक्स की सारी डिटेल्स मिल जाएंगे, जैसे कि आज के दिन ओपन कितने पर हुआ है, हाई कितना गया है, लो कितना गया है, क्लोज कितने पर हुआ है, ये सब आप लोग को दिख जाएगा। क्वांटिटी कितनी बाय हो रही है, सेल हो रही है, ठीक है, ये सब आप लोग को दिख जाएगा। फिर यहाँ पर आप लोग नीचे आते हो तो यहाँ पे चार्ट पे क्लिक करने के बाद चार्ट दे सकते हो। फिर नीचे आते हो तो मैं यहाँ आप लोगों के सामने नो योर स्टॉक ऑप्शन आ रहा है, फिर और डिटेल्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। टेक्निकल्स पर आने के बाद कंपनी के टेक्निकल्स दे सकते हो, स्टॉक के टेक्निकल्स दे सकते हो। तो टेक्निकल्स अगर हम लोग देखें तो ये न्यूट्रल लगभग चल रहा है, लगभग न्यूट्रल है, ना ये अप जाएगा ना डाउन जाएगा, इसी पे भी टिका रहने वाला है। अगर हम लोग डे का देखते हैं, ठीक है, डे का देखते हैं तब भी यही बता रहा है। अगर ये ग्रीन पे रहता है तो इसका मतलब बुलिश है, ये स्टॉक अभी अप जाएगा, अगर ये बाई चांस बियरिश, अगर रेड पे रहता है तो बियरिश है, मतलब कि डाउन जाएगा शेयर, ठीक है। अब उसके अलावा फंडामेंटल्स पे आके कंपनी के फंडामेंटल्स देख सकते हो कि भाई मार्केट साइज कितना है, ठीक है, मार्केट कैपिटल, कैपिटल कितना है, ninety seven thousand, nine hundred sixty seven का, सिक्सटी सिक्स करोड़ का, अ, मार्केट कैपिटल है इसका, ठीक है, मार्केट कैप है। उसके अलावा वन ईयर का रिटर्न इतना है, सेक्टर रिटर्न इतना है, मार्केट रिटर्न इतना है, PE ratio, price to earning ratio इतना है, ईवी टू एबिट इतना है, ईवी टू एबिटा इतना है, ठीक है, ईवी टू सेल्स इतना है, ठीक है, पीजी रेशियो इतना है, सब बा, आप बाकी साइड डिटेल्स आप लोगों को दी जाएंगी, शेयर होल्डिंग पैटर्न्स आप लोगों को दी जाएंगे, प्रमोटर्स का रेशियो इतना है, ठीक है, उसके अलावा म्यूचुअल फंड में कितना इन्वेस्टमेंट है, फाइल्स कितना है, सब आप लोग यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो बाकी फंडामेंटल्स आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। आपने सब कुछ देख लिया, अब आपने डिसाइड कर लिया कि मुझको इस शेयर के अंदर इन्वेस्ट करना है, तो इस शेयर में इन्वेस्ट करना है, तो इसके लिए आप लोग को जो नीचे बाय का ऑप्शन दिख रहा है, इस बाय के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोग को यहाँ पे ऊपर जो नंबर ऑफ शेयर्स लिखने के बाद कितने शेयर्स को आपको बाय करना है। फिर यहाँ पर आप लोग को एक ऑप्शन मिल जाएगा लिमिट एंड मार्केट का, ठीक है। अब लिमिट और मार्केट यहाँ पे आपको ये ऑप्शन मिल जाता है। अब लिमिट का मतलब होता है कि आप लोग एक लिमिट सेट कर सकते हो। लिमिट सेट करने का मतलब है कि भाई इस शेयर का जो करंट टाइम पर प्राइस चल रहा है टू हंड्रेड फिफ्टी वन रुपीज़ का चल रहा है, एंड आप लोग ये ये सोच रहे हो कि भाई मैं इस शेयर को टू हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़ पर बाय करूँ, तो अब करना क्या है, आपको जो प्राइस है इस इसका शेयर का प्राइस टू फोर्टी नाइन लिख देना है, एंड लिखने के बाद बाय पे क्लिक करना है। आप लोग बाय पे क्लिक करोगे ऑटोमेटिक आपका जो शेयर रहेगा ये बाय हो जाएगा, लेकिन हाँ ये ऑर्डर में पड़ जाएगा, ऑर्डर में पड़ जाएगा। आप करंट टाइम पर मार्केट में जो प्राइस चल रहा है इस शेयर का टू फिफ्टी वन रुपीज़ चल रहा है। अब जैसे ही ये प्राइस जो है हमारा टू फोर्टी नाइन पर टच होता है, इंस्टेंटली आपका शेयर बाय हो जाएगा। मतलब कि आपने एक ऑर्डर प्लेस कर दिया है, आपने कह दिया है कि भाई हम हमको इस शेयर को टू फोर्टी नाइन में परचेज करना है, तो इन्होंने कहा ठीक है जब हम टू फोर्टी नाइन पर आएंगे तो ऑटोमेटिक ही आपके पास आ जाएंगे। एक सीन यहाँ पर होता है। अब वहीं पर जिनको इंस्टेंट बाय करना है, जिनको पेशेंस नहीं है, वो मार्केट पर सेलेक्ट करेंगे, मार्केट सेलेक्ट करने के बाद सीधे बाय कर लेंगे। तो हम लोग लिमिट पे करते हैं क्लिक एंड हम लोग यहाँ प्राइस लिखते हैं टू फोर्टी नाइन का एंड करते हैं बाय पे क्लिक। अब देखो चार्जेस का ऑप्शन है, चार्जेस पे क्लिक करने के बाद चार्जेस तो ये टू फोर्टी नाइन का शेयर है एंड यहाँ पर angel one ब्रोकरेज कुछ नहीं ले रहा है, लेकिन कुछ टैक्सेस वगैरह लग रहे हैं, एक्सटर्नल चार्जेस लग रहे हैं, स्टैंप ड्यूटी वगैरह सब कुछ लग रही है, टैक्सेस लग रहे हैं, तो उसके बाद जीरो पॉइंट थर्टी रुपीज़ आपको चार्ज देना पड़ रहा है एक्स्ट्रा। तो हम लोग करते हैं कंफर्म पे क्लिक, हमारा कंफर्म हो चुका है। हमारा देखो जो ऑर्डर है ये ओपन ऑर्डर में पड़ चुका है, मतलब ये पेंडिंग ऑर्डर में पड़ चुका है और ये पेंडिंग में पड़ा हुआ है। जैसे टू फोर्टी नाइन पर हमारा शेयर आएगा ऑटोमेटिक ये शेयर हमारा बाय हो जाएगा। अब अगर हम लोग इसको एडिट करना चाहते हैं तो हम लोग क्लिक करेंगे, हम लोग इसको कैंसिल भी कर सकते हैं कि हमको अब ऑर्डर नहीं इसको खरीदना है, ये ऑर्डर को हमको इस पर भी नहीं एक्सिक्यूट करना है। हम लोग एडिट करना चाहते हैं तो एडिट पे क्लिक कर मार्केट में सेलेक्ट करते हैं, कंफर्म पे क्लिक करते हैं, हमारा जो शेयर है बाय हो चुका है। देखो हमारा शेयर पोजीशंस में आ चुका है, हमारा शेयर पोजीशंस में आ चुका है। अब क्या होगा, ये करीबन एक दिन बाद हमारा जो शेयर है ये हमारा ऐड हो जाएगा यहाँ पर, मतलब कि हमारा पोर्टफोलियो पर आ जाएगा। पोर्टफोलियो पर फिर हम लोग शेयर को अपना देख सकते हैं। अब ऐसे ही हम लोग टाटा मोटर्स के शेयर को बाय करना चाहते हैं तो हम लोग क्या करेंगे, आएंगे होम पर आएंगे या फिर वॉच लिस्ट पर आएंगे, सर्च पर आएंगे, टाटा मोटर्स सर्च करेंगे यहाँ पर, ठीक है। हम लोग उसको पहले वॉच लिस्ट में ऐड कर लेंगे, वॉच लिस्ट में ऐड है, हम लोग क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद बाय पे क्लिक करेंगे, बाय पे क्लिक करने के बाद शेयर का प्राइस लिखेंगे, बाय पे क्लिक करेंगे, कंफर्म पे क्लिक करेंगे। हमारा जो ऑर्डर है ये यहाँ पे एग्जीक्यूट हो गया है। पोजीशंस में आएंगे, देखो हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका है। करंट टाइम पर आज के दिन कितना लॉस कितना प्रॉफिट हुआ है नीचे दिख रहा है, दोनों शेयर्स बाय हो चुके हैं।
एंड दोनों शेयर्स हमारे जो पोर्टफोलियो पर हमारे आके यहाँ पर ऐड हो जाएंगे। तो इस तरह से कुछ आप लोग को शेयर्स को यहाँ पर बाय करना है। आप इन शेयर्स को सेल करने सेल करने के लिए क्या करना है, आपको पोर्टफोलियो पर ही रहना है। अगर आप लोग दिन के दिन सेल कर रहे हो तो ऑर्डर्स पे आके पोजीशन से ही सेल कर दो, एंड अगर आपको दिन के दिन नहीं सेल करना है तो आप लोग आओ पोर्टफोलियो पर आओ, यहाँ पर आपको स्टॉक मिल जाएगा। मान लीजिए कि आपको अडानी पावर का जो स्टॉक है इसको सेल करना है, क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सेल का ऑप्शन दिख रहा है, सेल के ऑप्शन पे क्लिक करना है। शेयर यहाँ पे लिखना है कि एक शेयर को बाय करना है, दो को बाय करना है। फिर देखो यहाँ पर आपको एक प्राइस मिल रहा है लिमिट और मार्केट का, यहाँ पे भी लिमिट एंड मार्केट का ऑप्शन मिलता है। अगर आप लोगों ने ये डिसाइड किया कि two fifty one rupees current price है शेयर का, मुझको टू फिफ्टी फाइव पे सेल करना है, हम लोग दो सौ पचपन लिखेंगे। जब दो सौ पचपन इसका प्राइस चलाएगा तो दो सौ पचपन में ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा, हमारे पास प्रॉफिट ऑटोमेटिक आ जाएगा, जो भी रहेगा पैसा हमारे पास ऑटोमेटिक आ जाएगा। हम लोग को मार्केट पे सेल करना है, मार्केट पे क्लिक करेंगे, सेल पे क्लिक करेंगे, कंफर्म पे क्लिक करेंगे, हमारा जो ये ऑर्डर रहेगा ये एग्जीक्यूट हो जाएगा, हमारा ऑर्डर सेल पे लग जाएगा। तो इस तरह से हमको यहाँ पे सेल करना है, हम लोग इस तरह से यहाँ पे शेयर्स को सेल कर सकते हैं। अब अगर हमको इंट्राडे करना है तो इंट्राडे करने के लिए भी हमको शेयर्स को सेलेक्ट करना है, बाय पे क्लिक करना है, ऊपर इंट्राडे का ऑप्शन दिख रहा है। अगर हम लोग को दिन के दिन बाय सेल करना है, दिन के दिन प्रॉफिट अर्न करना है, देखो बेसिकली जो हम लोग कर रहे थे इसको हम लोग कहते हैं इक्विटी बाइंग, ठीक है। तो हम लोगों ने अभी इक्विटी शेयर्स बाय कर रहे हैं, तो इसमें क्या रहता है कि हमको साल दो साल वेट करना पड़ता है, तब जाके कहीं हमारा पैसा डबल होता है, ट्रिपल होता है। तो मतलब कि हम लोग को वेट काफी करना पड़ता है, तब हमको यहाँ पे रिटर्न्स मिलते हैं। वहीं पे इंट्राडे में दिन के दिन प्रॉफिट, दिन के दिन आप लोगों को लॉस होता है। लगे सौ रुपए लगाया तो सौ रुपए का दो सौ दिन के दिन हो जाएगा, फिर सौ का जीरो दिन के दिन ही हो जाएगा, आपको ज्यादा वेट नहीं करना रहता है। वहीं पर रिस्क इन्वॉल्व होता है दोनों में, लेकिन वहीं पर जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट रहता है, जो कि मैं अभी कर रहा था, टाटा मोटर्स के शेयर में इन्वेस्ट कर रहा था, अडानी पावर के शेयर में इन्वेस्ट कर रहा था, तो ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग है, तो इसमें रिस्क कम रहता है, प्रॉफिट के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, लेकिन हाँ टाइम ज़्यादा लगता है इसमें, कुछ ये ये चीज़ नहीं रहता है यहाँ पर। तो इस तरह से कुछ यहाँ पे आप लोगों को इंट्राडे करना रहता है, ट्रेडिंग करनी रहती है, ट्रेडिंग का भी ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों को मिल जाता है। अब ये जीटीटी क्या होता है, बेसिकली जीटीटी ऑर्डर में क्या होता है कि अब आपने एक चीज़ डिसाइड कर लिया कि एक शेयर है ए बी नाम का, इस ए बी नाम, इस शेयर ए बी नाम का जो शेयर है इसका प्राइस एक हज़ार रुपये है। एंड आपको पता है कि आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों, नहीं तो कुछ दिनों के अंदर एक महीने में नौ सौ रुपये आने वाला है। एंड आपने ठान के रखा है मुझको सौ शेयर बाय करने हैं, नौ सौ रुपये पर ही बाय करने हैं। तो भाई अगर आप लोग सौ शेयर बाय कर रहे हो नौ सौ रुपये के, तो मतलब करीबन नब्बे हज़ार रुपये आप लोग दे रहे हो। और वहीं पर आप अगर आप लोगों ने एक हज़ार के बाय करें तो आप लोग एक लाख रुपये दोगे, दस हज़ार रुपये का डिफरेंस आ जाता है। दस हज़ार रुपये का डिफरेंस बहुत होता है। आपने सौ शेयर बाय करें नब्बे हज़ार रुपये के, तो आप लोग एक जीटीटी ऑर्डर लगा सकते हो। बेसिकली जीटीटी ऑर्डर लगाने के लिए बस आपको यहीं पे आना है, ठीक है, सर्च पे क्लिक करना है, जो भी शेयर सेलेक्ट करना है, बाय पे क्लिक करना है, आप लोग को यहाँ पे आना है, ठीक है। यहाँ पर क्या करना है, अमाउंट शेयर्स लिखने हैं, जैसे कि सौ शेयर हैं, हम लोग को यहाँ पे कितना कम प्राइस पे बाय करना है, two fifty one current time price है, हम लोग को बाय करना है दो सौ बीस पे। हम लोग क्या करेंगे, जीटीटी ऑर्डर लगा देंगे, हम लोग क्रिएट जीटीटी पर क्लिक कर देंगे, हमारा ऑर्डर एक साल तक लगा रहेगा। एक साल के अंदर जब भी ये प्राइस पे आता है, इस शेयर का प्राइस ऑटोमेटिक बाय हो जाएगा। ये कुछ ये सीन यहाँ पर होता है। तो इस तरह से यहाँ पे आप लोग को शेयर्स का जीटीटी ऑर्डर लगाना है। बेसिकली इसमें एक साल का टाइम रहता है, एक साल के अंदर जब आपका एक पर्टिकुलर अमाउंट पर जो आपने सेट किया है उस पर शेयर का प्राइस आएगा तो ऑटोमेटिक बाय हो जाएगा। कुछ ये होता है जीटीटी ऑर्डर में। बाकी ज़्यादा कुछ नहीं है। अकाउंट पर आप लोग आते हो तो यहाँ पे अकाउंट में आप लोग को यहाँ पे बैलेंस दिख जाएगा, आपको ऊपर विड्रॉ का ऑप्शन मिल जाएगा, एड फंड का।
विड्रॉ पे क्लिक करने के पैसे को निकाल सकते हो। अब एक और चीज़ यहाँ पर आपको फीचर मिल जाता है स्टॉक प्लेजिंग का। स्टॉक प्लेजिंग में जैसे कि मैं दस लाख रुपए का पोर्टफोलियो तो मुझको आठ लाख सात हज़ार रुपए का स्टॉक के ऊपर में जो शेयर्स हैं इसके ऊपर लोन मिल रहा है। हालांकि एक तरीके से हम लोग देखें ना तो हम लोग अपने स्टॉक्स को गिरवी रखकर इतने रुपए का लोन ले सकते हैं, आठ लाख सात हज़ार रुपए का। तो ये यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, आप लोग अपने स्टॉक्स को लोन मतलब गिरवी रखकर लोन ले सकते हो। बाकी उसके अलावा यहाँ पर आप लोगों को और भी ट्रेडिंग एंड चार्जेस, जो ट्रेडिंग करी चार्जेस कितने हैं वो दे सकते हो, प्रॉफिट लॉस दे सकते हो, स्टेटमेंट लेजर वगैरह आप लोग दे सकते हो, कॉन्टैक्ट कर सकते हो, इनसे कॉल कर सकते हो, उनको कॉल कर सकते हो। बाकी उसके अलावा यहाँ पर आप लोगों पर इनका एक रेफर एंड अर्न का प्रोग्राम मिल जाता है। तो रेफर एंड अर्न के प्रोग्राम में इनको सात सौ ये आपको सात सौ पचास रुपए पर रेफर का अकाउंट ओपनिंग का प्रोवाइड करते हैं। तो सात सौ पचास पे आप लोग पर रेफर का अर्न कर सकते हो। इसके ऊपर मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, angel one refer and earn Sharad Loot search करना, आपको हमारी वीडियो मिल जाएगी। मेरी वीडियो को देख लेना, मैंने आप सभी लोगों को सब कुछ बताया हुआ है। तो I hope से आप लोगों को सब कुछ समझ में आया होगा। मैंने आप सभी लोगों को कंप्लीट डिटेल angel one के बारे में दे दी है, मैंने सब कुछ बता दिया है। कहीं पर कोई डाउट लगे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। बाकी वीडियो काफी लंबी हो गई है, मेरे ख्याल से आप लोगों को सब कुछ समझ में भी आया होगा। समझ में आया तो बहुत अच्छी बात है, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। यहाँ पर वीडियो को एंड करते हैं, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।